हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का why are the रसोई में। परेशान हो गए हैं आप करेले की सब्जी नए नए तरीके से बनाकर, लेकिन तब भी karela कड़वा ही रह जाता है। चलिए तो आज मैं एक ऐसी रेसिपी के साथ करेले बनाने वाली हूँ जिससे कि आपका karela बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे और बच्चे भी इसे बड़ी आसानी से खा लेंगे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। करेले बनाने के लिए मैंने लिए हैं आधा किलो करेले और इनको धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया क्योंकि इनको मैं छीलूंगी नहीं। इनके साइड्स को कट करके और इस शेप में इन सभी करेले को मैंने काट लिया है। सारे करेले इसी शेप में काटने हैं, आपको ज़्यादा पतले भी नहीं काटने हैं वरना वो करेले बिल्कुल दिखाई नहीं देंगे। अब इन करेलों को जितने भी बीज हैं, क्योंकि जो मुझे टाइट लग रहे हैं मैं सभी बीजों को निकाल दूंगी, क्योंकि आपकी मर्जी है आप इन्हें निकालें या ना निकालें, मैं तो निकाल रही हूँ। इसमें मैं डालूंगी तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक। इसको डालने के बाद इसको कम से कम बीस मिनट के लिए आप इसे अलग रख। बीस मिनट आपके पूरे हो जाएं तब आप इन करेले को टाइट से निचोड़कर और साफ़ पानी में धोकर इन्हें अलग कर लेंगे। अब मैंने छः प्याज लिए हैं और उनको इस शेप में कट कर लिया है और एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम किया है और ये जो प्याज है मैं इस तेल में डालकर इसको हल्का ब्राउन, मतलब ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का ब्राउन इसको भून लेना है। प्याज हमारी भून रही है, इसको थोड़ा सा चला देना है। प्याज भूनकर तैयार हो गई है, इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसी टाइम पे इसको इसमें से बाहर निकाल लेना है। मैंने जो करेले रेस्ट पे रखे थे उन करेले को धोकर साफ़ किया है और इसी तेल में उनको भी फ्राई कर लेना है। करेले को भी हमें पूरा नहीं पकाना है, बस वो हल्का सा कटने लगे इतना पकाना है, क्योंकि अगर हमें इन्हें भूनना नहीं है, सिर्फ हमें इनको पकाना है। तो करेले भी चला चला कर अच्छे से पका लेना है। अब करेले पक चुके हैं, इनको भी एक प्लेट में अलग निकाल लेना है। कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसको मुझे निकाल कर अलग कर देना है और इसमें सिर्फ थोड़ा सा हमें इसमें ऑयल रखना है। इसमें मैं सबसे पहले डालूंगी ज़ीरा। जीरा जब चटक जाए हल्का सा तो इसमें डालूंगी मैं सौंफ। सौंफ करेले में एक मीठा सा फ्लेवर देती है। तो सौंफ डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। सौंफ अच्छे से चटक जाए तो इसमें मैं डालूंगी उसके बाद चॉप किया हुआ लहसुन। लहसुन मैंने बारीक चॉप किया है और ग्रेट किया हुआ अदरक। अदरक मैंने कस कर रखा हुआ था, इसको भी इसमें डाल दूंगी। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही इसको पकाना है। इसको सिर्फ हल्का सा ब्राउन करना है और उसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी दो चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आपको इसमें थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि करेले में धनिया पाउडर बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और थोड़ी सा रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक। नमक आपने करेले में शुरू में भी लगाया था लेकिन वो धुल गया था, लेकिन कुछ उसमें रह जाता है तो कम डालना है। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इनको डालकर भी मीडियम गैस पर ही अच्छे से भून लेना है। मसाला हमारा भुन गया है। अब जो मैंने करेले को तलकर अलग निकाला था प्लेट में, उन करेले को इसी में मैं डाल दूंगी। करेले डालने के बाद कम से कम दो मिनट के लिए इसको अच्छे से मिक्स करना है और फिर इसमें जो प्याज को भून कर रखा था, प्याज को भी मैं मिक्स कर दूंगी। प्याज को भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करना है और इसको भी थोड़ी देर इसी में भूनना है, जिससे कि मसाले बिल्कुल अंदर तक चले जाएं। देखो प्याज भी हमारी भुन गई है और दो मिनट के लिए इस पर लिड लगाकर इसको पकने देना है। अब ये पक चुके हैं अच्छे से। एक बार चेक भी कर लेना है कि हमारा karela अच्छे से नहीं पका हो तो थोड़ी देर और इसको इसमें पका देंगे, क्योंकि ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। बिल्कुल कच्चा रहा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब इसी समय पर मैं इसमें ऐड करूँगी पिसी हुई सौंफ। सौंफ को मैंने दो चम्मच से ज़्यादा थोड़ा इसको पीस लिया था, ये भी बहुत अच्छा टेस्ट देती है करेले में। और इसको डालकर भी थोड़ी देर इसको भून देना है। सौंफ अच्छे से भुन गई है और करेले को हमें चेक करना है कि karela अच्छे से पका था या नहीं। और अब इसमें मैं डालूंगी आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर आपको डेढ़ चम्मच सा डाल देना है, क्योंकि हम यहाँ पर कोई भी खटाई का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो इसलिए आमचूर पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डालना है। और करेले बनकर तैयार हैं। आप इसे पूड़ी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बाय बाय।